माइनिंग विभाग की बड़ी कार्रवाई, पांच ट्रैक्टरों के काटे चालान, रेत बजरी माफियाओं में मचा बड़ा हड़कंप। विकासखंड पांवटा साहिब में रेत बजरी माफियाओं पर नकेल कसने के लिए माइनिंग विभाग ने एक बार फिर कड़ा रुख अपनाना शुरू कर दिया। इसी कड़ी में माइनिंग विभाग की टीम में गिरी नदी और यमुना नदी में छापेमारी कर पांच ट्रैक्टरों के चालान किए। इस दौरान कुछ एक ट्रैक्टर चालक इधर उधर भागने में कामयाब हो गए। माइनिंग विभाग की सख्त कार्यवाही से रेत बजरी माफियाओं में बड़ा हड़कंप मच गया है। जानकारी मुताबिक लंबे समय से माइनिंग विभाग को सूचना मिल रही थी कि नदियों में माफियाओं ने अपना आतंक मचाना शुरू कर दिया है, जिसके बाद जिला माइनिंग अधिकारी के आदेशों के बाद माइनिंग विभाग के इंस्पेक्टर संजीव कुमार ने अपनी टीम के साथ नदियों का दौरा किया और पांच ट्रैक्टरों के चालान भी काटे। साथ ही ट्रैक्टर चालकों को जागरूक भी किया कि बिना एम फॉर्म के खनन का कार्य ना करें, लीज पर ही काम किया जाए। साथ में लोगों को कोरोना प्रोटोकॉल के बारे में भी अवेयर किया। मामले की पुष्टि करते हुए माइनिंग इंस्पेक्टर संजीव कुमार ने बताया कि रेत बजरी माफियाओं को किसी भी सूरत बख्शा नहीं जाएगा, इन पर सख्त से सख्त कार्यवाही अमल में लाई जाएगी। उन्होंने कहा कि पूरी टीम जिला माइनिंग अधिकारी के आदेशों का पालन कर रही है और यह कार्यवाही लंबे समय तक जारी रहेगी।